भिंड जिले के नया गाओं में आपकी सरकार आपके द्वार कारकरम हुआ जिसने भिंड कलेक्टर छोटे सिंग अपर कलेक्टर आर चांदिल जिपियस कुषवा जनपद अध्यच उर्मिला उपाद्यच 635 एवं समबंदित विवाद की समस्त अधिकारी मौझूद रहे नया गाओं थाना प्रिभारी भी मैं फोर्स के साथ तैनात रहे नया गाओं में यहा कारकरम विधाले परिसर में हुआ इस कारकरम में विविवागों के सिवर लगाई गई जिसमें समस्याओं का समाधान जिसमें स्वास्ते सिच्छा सड़क पाली बिजली विविविविवागों ने आवे दन लेकर मौके पर नेराकर किया कारकरम की सुर्वाद GPS कुस्वा ने स्वास्त सिवाव में जो भी सुईधाय हित ग्राहियों को मिलती हैं उनकी जानकारी थी अब भिंड में दिव्रागों के लिए विशेश चिविल लगेगा यहां अगामी जानकारी थी उसके बाद बिंड कलेक्टर छोटे सिख ने राजस्त विभाग से संबन्दित जानकारी थी और कहा कि पंचायत में जितने भी काम होते हैं चाहे वह आवास जोजना से हो या अन्य कोई दिकास कार रहे उसकी जानकारी सारवजिनिक करनी होगी यदि ऐसा नहीं होता है तो सची पर कारवाई होगी राजस्त विभाग में फोती नामंत्रन यदि आवेदन देने पर निराकरम नहीं होता है तो सूचना देने वाले को पुरुश्क्रत किया जाएगा ऐसे कोई घातेदार की नित्यु होगी तो उसके बारसान के नाम जिकास कारने जीए या किसी ने जमीन की नजिश्की करा ली खरीद ली तो उसका जिसमें बेची उसका नाम पठना चाहिए और जिसमें खरीदी उसका नाम आजाना चाहिए तो ऐसे बहुत सारे केते है इसक आप लोगोंने देखा होगा किन लोगों की समझ्या हैं, अब सारी चीज़ कंपूल्टर पर आ गई है, तो बहुत सारी ऐसे लोग हैं, जिनके नाम पहले खासरे में चड़े थे, बीवन में चड़े थे, पर अब कंपूल्टर नहीं है। किसानों की गंबीर समझ से आएं, आवारा गायों से फसलों के नुक्सान को बचाने के लिए, जिले में लगबग 30-35 गोशा लाएं, मनजूर हुई हैं, सरपच इस काम में तेजी लाएं। बिंड कलेक्टर कारिकरम में अपने सही समय पर पहुँचे, लेकिन कुछ अधिकारी कलेक्टर के आने के बाद आए, और पहले निकल गए। 26 हित ग्राहियों ने आपकी सरकार आपके द्वार मंच पर लाभान वित किया। एवां सिवर में लगबग अपनी सिकायतों का रजिस्ट्रेशन दोसों लोगों में कराया। बिंड सी प्रदीप रजावत की रिपोर्ट। इस दिवाले युवाओं को ग्याम दे रहा हैं, अपने सपनों को पूरा करने का सुन है रामाओं का। इस दिवाले शुरू करें आपका अपना व्यवसाइड एक छोटी सी पूझी के साथ। अधिक जानकारी के लिए संपर करें इन्फो ग्याम वर्क्स अट रेट चीमेल डॉट कॉम पर या फिर कॉल करें 9540409066 पर धन्यवाद।